पारस्परीक अंतर क्रिया में इसके पहले हमने जो है सकारात्मक और नकारात्मक अंतर क्रिया पर हमारी चल्चर चल रहे थी और अब तक हमने सकारात्मक अंतर क्रिया का अध्यन कर चुके हैं अब हम देखते हैं नेगेटिव इंट्रेक्शन या नकारात्मक अंतर क्रिया ऐसे अनुक्रिया है ऐसा इंट्रेक्शन जिसमें एक जीव को लाव होता है तो दूसरे जीव या दोनों जीवों को हनी होती है negative interaction या नकारात्मक अंतर क्रिया कहलाते हैं अठाप CDC बात है किसी ना किसी को हमी अवश्य होगी है इस प्रकार की अंतर क्रियाओं को हम antagonism भी कहते हैं और इसके अंतर गर्श मुक्रुप से 4 प्रकार की क्रियाओं सामिल है जिनमें सबसे पहला है प्रतीश पर्दा या competition, दूसरा है परजीविता, तीसरा है परभख्षण और चौता है प्रतीश जीविता चलिए इनको step by step हम अध्यन करते हैं सबसे पहले हम देखते हैं प्रतीश पर्दा या competition यहां पर अगर आप इस bracket को देखें तो यहां पर मैंने दो माइनस के चिन बनाएं दो माइनस के चिन इस बात का संकेत कर रहे हैं कि दो जियों के पाया जाने वाली यहां ऐसी अंतर क्लिया है जिसमें दोनों जियों को हानी होती है अगर हम प्रतीश पर्दा की बात करें इसको परिवासित रूप से देखें तो जब एक ही जाती के सदश्यों दो भीण प्रदाती के सदश्यों के बीच भोजन आस्राय या अने वस्तूओं के लिए प्रतीश पर्दा होती है प्रतियों गीता होती है तो इन सभी को competition या प सदाशियों की यह सदाशियों की बीच में वुटा है तब सब्सक्राइब यह कर सता केOS के सदाशियों के वर कि अनलकर की होंगे आगारी दान की बात करें तो इसको सबसे अच्छा इसांपल जो है इंट्रा स्पेसिफिक पॉंपटिशन का अगर हम इसांपल बात कर रहे हैं तो मांद के चलिए कि दो बीजों को एक ही प्रजाती के दो वीजों को लगा दिया जाए और दोनों जब अम्गूरित होंगे तो विभीन प्रकार के पोशक पदारतों, जल, ब्रता के लिए उनके बीच में होने वाला जो कॉंपेटीशन है वहां कॉंपेटीशन इंटर इस्पेसिफिक कॉंपेटीशन पहलाएगा वही बद फसल और खर्पतवार के बीच में होने वाले जो पहलाता है आप जानते हैं कि फसर और करपतवार के बीच में जब कॉंपेटिशन होता है तो जो स्ट्रॉंग होगा ज्यादा से ज्यादा पोशक पधारतों को या अन्य दूसरे पधारतों को गहन करेगा वह आगे बढ़ जाता है इसकी वजह से दोनों को कि दोनों को परियाद्त मातरा में भोजान नहीं मिलपाता इसको समझे कि मांद के चलिए हमारे पास कुछ चीजिए कुछ चीज़े हैं भोजन की सामगरी रते कुछ फल रते वए और दो बच्चे जो भूखे है उन दोनों को उन्हें कहा जाता है तो दोनों एक डींदे की दूसरे से चप्रिए करके खना की सिस्त करेंगी कि उसका ताकट्रों उट्र होगा निए कन तो तुस्व बहुत्युक्ष गर्सुषार दोनों ने उसके इसले करते हैं को कि करते शिती शन honours सचाहिए ग 앞으로 हुआ पाएगा तो चलिएमरी हुआ committed के काicana दो जीवों के बीच में होने वाली ऐसी अंतर क्रिया है जिसमें एक जीव को फाइदा होता है और दूसरे जीव को अन्तर क्रिया करता है इस प्रकार का जो संबंद है वहाँ परजीविता कहलाता है अगर हम परजीविता की बात करते हैं तो इसको हम अलग अलग तरीके से बर्गी करत कर सकते हैं सबसे पहले देखें यह जीओ के अंदर पाय जाता है यह बहार पाय जाता है इस आधा पर इसको दो भागों में बाटा जा सकता है प्रजीविता आपको सबसे पहले हैं और दूसरा है प्वस्ट क्या होते हैं जब कोहीं जीव दूसरे जीव के सरीव के ऊपर और आश्रीत रहता है तो ऐसे जीव को हम प्रेय हैं और जिस जीव के सelü तक सली तक वसें क्या कहते हैं जीव दोपना साथ यहां उस्ट नोगा हाँ जिसेश्चे मच्चर के लिए पोस्ट हो गया और मनुष्री की लिए मच्चर के लिए तो प्रतार के होते हैं एटो पैरासाइट हेब्स ही आतों के सुंद जरीटकना रहते हैं इन पेया साहिट को हाम इंडो पेयरसाइट कहते हैं जैसे प्लाज्मोडियों जीओ accomplish वläख है हिलेकी कुछ एयसे होते हैं जो सरीर के वाहर रहे साžर कंठे जैसे मच्चर हो गया खट माल हो इंट 171 तो परसाइट्स नोब को हम दो हमाई हम बाड़ते हैं एक है हम प्रजिवी के रुट में ही हैं लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो पार्शयल जीवन का कुछ भाग परजीवी के रूप में व्यतित करते हैं बाकि जीवन जो है नार्मल लाइफ व्यतित करते हैं इसकार के जो पैरासाइट्स है इनको पार्शियल पैरासाइट्स कहते हैं करें लेहीं सबस्सक्राइब को इसके बाता है अगर वो नकि czत पूरा की जो आईशित करते हैं अंपना को पूरी लाइफ साइकल परноваकर रूप में ही ज़ित करता है इस ची रीच या पुलाई हो गया जो मनुस्री की आपके अंदर पाई आते हैं चलिए इसकी एक और वर्गी कमर देखें तो पैरासाइट को दो हागो में और बाठा जा सकता है एक होता है ऑपलिगेट पैरासाइट और दूसरा है हेकल्टेट्ट्यु पैरासाइट्स अब यह कलपी परजीवी ऐसे परजीवी जो दूसरे जिएओं के शरीर की अंदर या बहार रहकर ही अपना जीवन यापन कर सकते हैं अगर उसके बहार आते हैं तो उनका अस्तितुत समाफ़का जाता इस प्रकार के जो पैरासाइट्स हैं यह ओब्लीगेट पैरासाइट्स कहलाते हैं लेकिन कुछ परजीवी ऐसे होते हैं जो कोस्ट के सरीर से अलग होने के बाद भी जीवीत रह जाते हैं इस प्रकार के जो पैरासाइट्स है वो कहलाते हैं विकल्पी पर जीवी कहलाते हैं चलिक्ष Tenn अभ दीख्ते हैं ट्लांट में किते प्रकाल के प्यज़ करते हूं रोग होते हैं ऐंगिनियुस्स पर बिश्ट ब्लांट की भाज करते हैं ल्चेस पर चुन पोनम्य आहां पर चाल होगा और फूर की तोट Laug screen और दूसरा अंसिक पर इसे कि बात करें तो आपको मालूम होगा इसे पर जीवी श्च और फीन-दीव जा ल Twoabs है इसे में ग्रामपल इस में अगर इसे मांको मालूम होग है इसे परजीवियों की रानी कहा जाता है जहां सबसे बड़ा फ्लावार होता है और इसकी गंद जो है सड़े हुए मास के समान होती है ठीक है अब बात करते हैं पूरतना परजीवी जैसे कि अमर्बेल एसकूटा एसी था यह पूरतना परजीवी जैसे एक्जामपल है वही आ अन्सिक परजीवी की बात करें तो आंसिक परजीवी में जैसे एक्जामपल परजीवी जैसे इसका इंसमी्क को जूर प्रजीवें और कि मैं पाकरने वाले हैं रिडेशन या परवक्षण ही जहां दो जीओं के बीच में पाए जाने वाला ऐसा संबंध है इसमें एक को तो लाब होता है परन्तु दूसरे को नुपसान होता है इसको एक्जामपल के थूँ समझते हैं आपने देखा होगा कि कुछ जन्तु ऐसे होते हैं जो दूसरे जन्तु को मार कर खा जाते दूसरे पौदों को खा जाते हैं तो ऐसे जीओं को हम क्या क्या चाहिए प्रवक्षण के तो आप पोशन की यहां विधी जो है वहां परवक यह कुछे का मistow ॏ इक्षाइन को थे जाती है इकाता है जैसे जीव निफ्सान हो जाता है और हम जीवना जाता दूसरे बहुत अच्छा जा जाम्पल है पसु चारण भी इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है कि पसुओं के द्वारा जो है खास को खाये जाता है ज्यक्रैंग की जाती है जिससे दीरे-दीरे कर के जो है घास की संख्याज तो है वो कमोने लग जाती है वहीं पर प्रकार के जो इंसेक्टिव और प्लांट है वो भी इस कैटेगरी के अंतर कर आजाते हैं छेड़े अहले हम बात करते हैं अन्तिव टॉपिक की जिसका नाम है प्रतीजीविता या एंटी बायूसिस प्रतिव ऐसे होते हैं जो उसे प्धारतों का सि क्रेशन करते हैं जो दूसरे जीवों को नष्द करते हैं इस प्रकार जो निखे होते हैं इस परकार की can you upon he was one closer चलिकर जो दूसरे जीव को नस्द कर देते हैं अब इस प्रकार गजींद को disability सीश्ट मतलब होता है व्हांनुद एन्टी मतलब होता है जीवन और जीवन उनस्दा करने वाले पाराऌत या को लोगो स्रावित करने की जो प्रवत्ति हैं वो एलगी फंजाई बैक्टिरिया आदी में पाजाती है और इसका बहुत अच्छा को देखाया उम्मीद करूंगा कि यहां वीडियो आपको पसंद आएगा अगर यहां वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करना ना भूले और इससे संबंदित एक्जामपल्स को जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर देखें क्योंकि यह एक्जामपल ही कॉम्पेटिशन एक्जाम में इवन बोर्ड एक्जाम में भी आने की सम्मावना इनकी अधिक्तम यह चलिए फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ एक नए वीडियो के स